Hey everyone and welcome back to my channel Campus Darshan तो जैसे जैसे डली उनिवर्सटी में admissions का time pass आता जाएगा वैसे ही आपकी queries जो है वो बढ़ती चली जाएगी क्योंकि admission process पूरा online है तो आप किसी senior से जाके नहीं मिल पाओ के college में तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए इस बार हमने एक बहुत important और अच्छा initiative लिया है आपके लिए and मैं आप लोगों कोई guarantee दे सकते हूँ कि अगर आप ये video देख रहे हो और आप एक due case parent हो तो आपको आपके admissions में कोई भी problem नहीं होने वाली और आपकी सारी के सारी queries जो है वो solve होने वाली है जी हाँ तो campus दर्शन ने आपके favorite channel ने देली उनिवस्टी students union EC दूसू के EC के साथ मिलके हमारे groups बनाया है WhatsApp group अब इन groups में क्या होगा एक तो देली उनिवस्टी के जितनी भी official updates है अब चाहे कि form कब से release होने है merit basis या CU set basis for admission वो सारी जितनी भी official updates आएंगी देली उनिवस्टी की sites पे और जो भी important चीजें हैं जो भी confusions हैं जो की commonly students को होती है वो सारी updates आपको इन WhatsApp groups पे मिलने वाली हैं जी हाँ तो आपको updates के लिए बिलकुल भी परिशान होने के need नहीं है और इस update के लिए आप इस channel को भी subscribe कर सकते हैं इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो काफी सारी queries होंगी आपके माइंड में तो इन groups में काफी सारे Aluminize आपको मिलेंगे काफी सारे seniors आपको मिलेंगे जो की willingly आपकी help करने के लिए तयार हैं आप इन में से किसी को भी message कर सकते हैं आप group पे अपने message जाल सकते हैं आपके वो query resolve होगी for sure तो description box में 20 groups के link है तो इन्हें join करना शुरू कर दीजे एंड हम इन groups पे 24 x 7 नजर रखेंगे तो बिल्कुल भी परेशान होने की need नहीं है अगर हां किसी को लगता है कि उन्हें join नहीं करना चाहिए तो आप मत करिए इस channel पर आपको सभी updates मिलेंगी ही साथ में आप मुझे instagram पर follow कर सकते हैं अपनी queries मुझे instagram पर पूछ सकते हैं तो कोई भी issue नहीं आएगा इसके लाब अगर मैं आपको admissions related कुछ tips दू तो यार try करो कि जैसे कि अभी हमारे पास time है अभी बात चल रही है कि अगस्त के स्टार्टिंग से ही आपके admission पॉसेजर शुरू होगा तो try करो कि आप D.U.K. admission bulletin जो है वो last year की पढ़ लीजे और जिस course के लिए आप apply कर रहे हो जिस course में आप admission लेना चाहा रहे हो उसके बारे में सारी details जान लीजे कि best 4 में कौन-कौन से subjects को include करना है और कैसे-कैसे admission होने है तो आप जितना जादा से जादा पढ़ होगे जितने जादा से आपकी knowledge develop होगी उतना आपके लिए simple होगा tip number 2 आपके लिए यही रहेगी कि documents अगर आपको पता है कि कौन-कौन से documents required है तो बहुत अच्छी बात है उन्हें अभी से ही देखना शुरू कर दीजे बनवा लीजे अगर आपके पास सारी documents नहीं है तो result वगरा के अलावा और अगर आपको नहीं पता तो description box में वीडियो क आपके देखिए कि Delhi University में admission के लिए कौन-कौन से documents required होते हैं तो tip number 2 यही है कि documents के बारे में देख लीजे बाद में परेशान नहीं हो गया tip number 3 आपकी यही रहेगी कि approach some seniors या फिर अगर teacher को आप approach कर पा रहे हो तो आपके contact में है तो कोई teachers seniors और teachers से contact करने की कोशिश कीज़े व आपको अच्छे से guide कर देंगे और आपके queries को जल्दी से जल्दी solve कर देंगे 4 tip आपके यही रहेगी किस चैनल में को subscribe कर लो और मुझे Instagram पर follow कर दो और अपनी queries मुझे आप वहाँ पर पूछ सकता है so that's it for today's video thank you